दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Vienna CC versus Vienna Afghan के बीच जो खेला जाएगा vienna t10 का मैच। गाइस मेक श्योर करना आप वीडियो अंत तक देखो ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिले दोनों ही टीम के बारे में जो अपना कुछ मैचेस खेल के आ रहे। हम लोग पिच स्टैट एनालिसिस भी करेंगे, साथ ही साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा ना, देखो दो तीन मैच का रिकॉर्ड नहीं, इनके पास के रिकॉर्ड से भी हम लोग प्लेयर्स लेंगे because changes हो सकते हैं। आपको मालूम है t10 में बहुत ज़्यादा चेंजेस होते हैं। हम लोग पास के रिकॉर्ड्स डिस्कस करेंगे, फिर हम लोग देखेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस ताकि आप small league and grand league दोनों की टीम बना पाओ। तो ध्यान से वीडियो अंत तक देखना, स्किप मत करना बीच में। अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दो एंड नोटिफिकेशन बेल दबा दो ताकि आपको फ्यूचर मैचेस जैसे कि पोर्टुगल t10 हो जाए और हो जाए आईपीएल के मैचेस कवरेज, सबके कवरेज मिलेंगे मिलेंगे जो emerging South Africa versus Namibia के बीच खेला जाएगा सीरीज, उसका भी कवरेज। तो गाइस सभी डोमेस्टिक इंटरनेशनल मैचेस कवरेज के लिए आपको जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा देना पड़ेगा, ठीक है। ये जो मैच होगा ये सेम ग्राउंड पे खेले जाएंगे जो होगा सीबन क्रिकेट ग्राउंड पे, जहाँ का गाइस पिच ना लॉजिकली एंड आप अगर देखोगे पास्ट स्टैट्स लास्ट सीजन भी हुआ था vienna t10 का, तो वहाँ पे भी इस ग्राउंड पे बहुत ज़्यादा रन बन रहे थे। साढ़े बारह बजे से मैच स्टार्ट होगा, बट मैं ना आपको बारह बज के पंद्रह में अपडेट कर दूंगा, ठीक है। बारह बज के पंद्रह तक आपको अपडेट मिल जाएगा, final update, playing eleven, final team update, सब कुछ हमारे टेलीग्राम चैनल में। तो टेलीग्राम आप जरूर से ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, उस लिंक से आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। अगर ऐसा हुआ कि वो लिंक काम नहीं किया, 99% चांस है कि लिंक काम करेगा। अगर लिंक काम नहीं किया तो आप at the rate team F D F जो यूजर नेम है वो भी टेलीग्राम पे जाकर सर्च कर सकते हो। देखो मैं अगर सिंपली टेलीग्राम पे जाके at the rate team F D F लिखता हूँ तो ये चैनल आएंगे जहाँ पे दस ग्यारह हज़ार के करीब सब्सक्राइबर वाला एक चैनल मिलेगा। इस पर ज्वाइन होना। ये गलत चैनल है, फेक चैनल बनाया जाता है ताकि आपको डाइवर्ट करके ये पेड ग्रुप में ले जाए। तो ऐसा हो सके तो इनको गैस रिपोर्ट कर देना नीचे वाले को। ऊपर जो है फ्री, यहाँ पे देख लो ऊपर में नाम है fantasyduniya एंड नीचे है जो ये देख लो नीचे में ऐसे करके ब्लू कलर का रहता है, ये होता है यूजर नेम, जो हमारे यूजर नेम है at the rate team F D F. तो आप इस पर ज्वाइन हो जाना after toss update, final team सब कुछ इसी पे मिलेगा। कुछ विनिंग्स भी मिलेंगे एंड इवन कुछ मेरा भी लास्ट मैच जो था वहाँ पे रैंक टू आया था ग्रैंड लीग में, तो होप ये कंटिन्यू रहेंगे एंड आपके सपोज भी बनाया रहेगा। तो मैं जल्दी से स्टैट निकालता हूँ आपके लिए, ठीक है। आप I hope Telegram अब तक ज्वाइन हो चुके होंगे। वियना अफगान के लिए देखो एक ही मैच हुआ है इनका, जो मैच इन्होंने विन किया है एंड वियना से अपना दोनों मैच हार के आ रहा है। अगर दोनों टीम का बैलेंस देखोगे तो वियना अफगान अच्छे खासे मुझे लग रहे हैं इस मैच में हैवी है। एंड साथ ही साथ अगर देखोगे ये जो पिच यहाँ पे सौ और एक सौ दस के करीब स्कोर बनना चाहिए एंड ये फर्स्ट मैच होगा ना, हल्का पिच में नमी रहता है तो हल्का बॉल ना थोड़ा ज़्यादा रुक के भी आता है ऐसे मैचेस में, ऐसे पिचेस में। तो फर्स्ट मैच और फर्स्ट इनिंग्स में थोड़ा मुश्किल होता है बैटिंग करना, बट जितने ओवर्स जाएंगे उतने ज़्यादा देखना रन स्कोर ज़्यादा बढ़ेगा। वियना अफगान की तरफ अगर देखोगे, इनके जो मेन प्लेयर है वो है रजमल सहीगवाल, चौदह रन। मैं पांच रिकॉर्ड में आऊँगा, फिलहाल आप लास्ट मैच का रिकॉर्ड चौदह रन बनाया था। क्यू उस्मान जाई ने तीस रन बनाए थे, एम सादिक ने चौबीस बनाया था, वन डाउन आते उसमें तीन इनका बड़े बड़े छक्के थे, ठीक है, एम सादिक का। इन अभी टू डाउन खेला था, जो गाइस मुझे कुछ खास इनका पास रिकॉर्ड भी नहीं है, मैं आपको दिखाऊंगा। नूर अहमद एक इंपॉर्टेंट पिक है, ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे, दो ओवर डाला इक्कीस रन। एस जदरन ने अपने दो ओवर कंप्लीट कराया था। ए अहमद जाई अपने दो ओवर कंप्लीट किया, दो wicket, and A Ahmad Zai captaincy करेगा टीम का, एंड बहुत ही शानदार हिटर भी है गाइस, तो इनको मिस मत करना, ठीक है, अहमद जाई को। एम शिनवारी, आई सफ़ी मुझे कुछ खास लगे नहीं, आई दीदार दो ओवर डाले, एंड जबी इब्राहिम, देखो जबी इब्राहिम एक स्पिनर है, अब डिफेंशियल मेरे हिसाब से जरूर लेना, क्यों लेना मैं आऊँगा, ठीक है, ध्यान से देखते जाओ। ये ये कुछ जो रिसेंट इस सीरीज में एक ही मैच खेला था ये टीम, उसका रिकॉर्ड है, मैं पास्ट रिकॉर्ड में आऊँगा, ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। सिम्पसन पार्कर अब तक दो मैच खेले जहाँ पे इन्होंने दो विकेट एंड एक विकेट निकाले, तेरह एंड उन्नीस बैटिंग से ओपन कर रहे, मस्ट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन पिक है, ठीक है। इस टीम के लिए ना अब वियना सीसी से ना तीन से चार ही प्लेयर है जो इंपॉर्टेंट है, तो उसमें से एक सिम्पसन पार्कर होते हैं। डी एक्सटोन, इन्होंने लास्ट मैच में एक विकेट निकाले थे, उसके आगे वाला मैच में दो ओवर डाले थे। बैटिंग आपको टॉप ऑर्डर में करेंगे, बट इनका रिकॉर्ड ना डिसेंट है, ऐसा बहुत हाईफाई नहीं है, तो आप रोटेट कर सकते हो। अकबर जैन मस्ट पिक है, जिन्होंने एक एक विकेट निकाले दोनों मैच में, बैटिंग से शानदार इनिंग्स एंड कैसी ना बहुत अटैकिंग खेलते हैं, तो जीएल खेल रहे हो और स्मॉल लीग खेल रहे हो तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाना। तो इनके ना ये टॉप के थ्री जो बटर है अगर चले जाते हैं, उसके बाद हिमांशु झा जिन्होंने एक मैच में चार रन बनाए, एक मैच में एक विकेट निकाले, टू डाउन खेलेंगे, बॉलिंग सेक्शन में मिलेगा, अदरवाइज इनके पास कोई है नहीं। क्यों नॉरिस को ना आइडियली वन डाउन भेजना चाहिए, I think इस मैच में भेजेंगे टू डाउन, I think, जो एक अटैकिंग बैट्समैन है टीम का कैप्टनसी भी करेगा, विकी सेक्शन में आपको ये मिल जाएंगे। अली रहीमी एक मैच में ना इन्होंने एक ओवर डाला था और पंद्रह रन खाए थे उसमें, एंड पंद्रह रन बैटिंग से भी बनाया था इन्होंने, दूसरे मैच में एक विकेट रन। एस लूथरा, इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड अच्छा है, मैं आपको दिखाऊंगा। एस विलियम्स खास नहीं लगा मुझे। जुनैद सईद को एवरेज है, जुनैद सईद जीएल होगा तो लेना, स्मॉल लीग होगा तो आप आराम से ड्रॉप और रोटेट कर सकते हो, ठीक है। पांच रिकॉर्ड में आता हूँ, ठीक है, अब बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान से ये पार्ट देखना, और हाँ पसंद आया तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एंड टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन हो जाओ ताकि मैं आपको आफ्टर टॉस अपडेट दे पाऊँ। वीसीसी की तरफ अगर देखते हो, इनसे अकबर जैन मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर में से एक है, जिन्होंने चार मैच में लास्ट सीजन में एक सौ तीन रन, छः ओवर में तीन विकेट, तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लास्ट सीजन भी इनका अच्छा था। सिम्पसन पार्कर भी चार मैच अट्ठासी रन सात ओवर में तीन विकेट निकाले, ये भी अच्छे बॉलिंग किया था, अच्छा बैटिंग किया था, तो दोनों अच्छी चॉइस हो चुके हैं इन, इन टीम से। बट एक प्लेयर जो कमबैक कर सकता है, जो फर्स्ट मैच नहीं खेला, वो कौन है? लकमल कस्तूरी। इन्होंने आठ मैच में तेरह ओवर डाले थे, पाँच विकेट निकाले थे, चौरासी रन, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ये कहाँ पे है? ये ना dream11 के मोस्टली बैटिंग सेक्शन में है, तो अगर खेलेंगे तो कस्तूरी को ले लेना, differential captain vice captain use करना। क्यों नॉरिस जो आइडियली टू डाउन खेलना चाहिए, बट ये नीचे खेल रहे, इनका चार मैच में चौंसठ रन था लास्ट सीजन में।
डी एक्सटन अगर देखोगे इनका तीन मैच में केवल अट्ठाईस रन पाँच ओवर में ना ये विकेट नहीं मिला था, मैंने डब्ल्यू लिख के रख दिया, जीरो विकेट था। तो डी एक्सटन को मैं शायद ड्रॉप कर दूं एंड लकमल कस्तूरी को ले लूं। अगर लकमल कस्तूरी खेला तो मेरी टीम का मस्ट पिक होगा, ठीक है। ये आपको शायद कहीं पे भी नहीं दिखने को मिलेगा, बट मैं आपको बता रहा हूँ कस्तूरी लॉजिकली एंड स्टैटिस्टिकली ज़्यादा बेटर टीम है, बेटर प्लेयर है compare to Eksten. Ali Rahimi last season में चार मैच में बाईस रन किया था एंड पार्ट टाइम बॉलिंग किए थे कुछ। एम हैरी अगर खेलते तो ट्राई करना, जिन्होंने दो मैच में चार ओवर डाले थे लास्ट सीजन, तीन विकेट निकाले थे। तो हिमांशु झा का जगह अगर हैरी खेलता है तो मैं हैरी को ट्राई करूंगा, ठीक है, ओवर हिमांशु झा, जिन्होंने चार मैच में एक ओवर डाल के एक विकेट निकाले थे लास्ट सीजन में। सत्यम प्रकाश का एक मैच में दो ओवर था, एक विकेट। अश्विनी प्रकाश अगर खेलते हैं तो जीएल में जरूर ट्राई करना और इवन स्मॉल लीग में इन्होंने चार मैच में पांच ओवर डाला था, एक विकेट। वैसे अश्विन प्रकाश ना हार्ड हिटर बैट्समैन भी है, तो आपको टॉप फोर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे, तो आप जीएल में तो जरूर अश्विन प्रकाश को ले लेना अगर खेलते हैं तो। सूरज मोहम्मद एस बहुत एवरेज है। एस लूथरा का टी ट्वेंटी रिकॉर्ड डोमेस्टिक नौ मैच में बारह विकेट था, तो आप ट्राई कर सकते हो इनको। नीले पटेल अगर खेलेंगे तो आई थिंक टॉप फोर में खेलेंगे एंड पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं गाइस, ठीक है। टी टेन में इनका दो मैच में बाईस रन है। तो ये तो हो गया इनका बारे में। अब मैं आता हूँ वियना अफगान के बारे में, ठीक है। ध्यान से सुनते जाना कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है। इनका फर्स्ट मैच ज़्यादा अच्छा गया नहीं था, शायद जनता इग्नोर करे, आप इग्नोर मत करो एंड कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाओ एटलीस्ट जीएल में। इन्होंने ना vienna t10 में नौ मैच में 235 रन बना के तबाही मचा दिया था। फिर छः मैच में 204 रन बना दिया था ऑस्ट्रिया टी टेन में, जहाँ पे इनको छः विकेट मिले थे। अब ये जो टीम से खेल रहे हैं ना, इस टीम में बहुत सारा बॉलिंग ऑप्शन है, तो शायद ये बॉलिंग ज़्यादा ना करे। बट रजमल सईगवाल मेरी टीम का मस्ट पिक, इवन मेरे शायद आ, दो से तीन टीम का कैप्टन भी बनेगा। ये गाइस डोमेस्टिक मैचेस में भी आतंक मचा के रखा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर में से एक रजमल सईगवाल। <coughs> सॉरी गाइस। क्यू उस्मानजाई पाँच मैच 92 रन, ऑस्ट्रिया टी टेन में अच्छे चॉइस हैं ये, आप जरूर से ले लेना। नूर अहमद जाई का अगर देखोगे दस मैच में 179 रन, 12 ओवर में चार विकेट, छः मैच 70 रन, 6.4 ओवर में पाँच विकेट। तो ये भी एक विकेट टेकिंग नेक है इनके पास। लास्ट मैच में विकेट नहीं लिया था, बट आप ड्रॉप और इग्नोर मत करो। अहमद नबीद आ, मैं नहीं लूँगा बिकॉज इनका एक vienna t10 में दो मैच में इक्यावन रन, ऑस्ट्रिया टी टेन में दो मैच में छियासठ रन। सादिक मोहम्मद को आप चाहो तो जीएल में रोटेट कर सकते हो, इन्होंने दस मैच में केवल अस्सी रन बनाया था, ठीक है, vienna t10 में, और ऑस्ट्रिया टी टेन में बैटिंग नहीं मिला था इनको ज़्यादा, बट बॉलिंग से छः मैच में पाँच विकेट। तो ये ना कुछ ना कुछ करते होते हैं ना कुछ प्लेयर जो कहीं ना कहीं से इंपैक्ट डाल देते हैं, लाइक कृणाल पांड्या जैसा, तो ये कुछ ऐसा ही है, बट आप रोटेट आराम से कर सकते हो, ठीक है। अमन अहमदजाई, इन्होंने दस मैच में एक सौ दस रन, तेरह और थर्टीन पॉइंट फाइव ओवर में आठ विकेट, vienna t10, छः मैच में आठ ओवर चार विकेट। तो ये एज अ बॉलर खेलते हैं, नॉट एज अ बैट्समैन, जो dream11 ने एज अ बैटिंग सेक्शन में इनको रख दिया है। सहील जदरन देखोगे तो आठ मैच में तेरह ओवर डाल के दो विकेट निकाले थे, छः मैच में पैंतालीस रन, 9.3 ओवर में दो विकेट। अब एक चीज़ ध्यान से आप देखो, ठीक है, सहील जदरन ना ओवर तो डाल रहे हैं, जैसे ये फर्स्ट मैच में भी डाला, दो ओवर डाले थे इन्होंने, उसमें भी विकेट लेस गया था। और ये वियना और ऑस्ट्रिया टी टेन दोनों लास्ट सीजन का टी टेन में इनको केवल दो दो विकेट मिला था, तेरह ओवर एंड नौ ओवर डालते हुए। तो आप समझ रहे हो साहिल जदरन ना विकेट लेस जाते हैं, बट अच्छा प्लेयर है एंड टीम इनको बॉलिंग कराता है हमेशा, याद रखना। बशीर खान तीन मैच में ट्वेंटी नाइन रन, एंड मोहिब शिनवारी आठ मैच में पंद्रह रन थ्री पॉइंट फाइव ओवर में एक विकेट। जैन मोहम्मद अगर आते तो ट्राई कर सकते हो, नौ मैच में बारह ओवर तीन विकेट, दो मैच में चार ओवर तीन विकेट। तो ये ना थोड़े ज़्यादा विकेट टेकिंग नेक है कंपेयर टू सहील जदरन। इसाक सफ़ी का देखो नौ मैच में दस ओवर डालते हुए दो विकेट, छः मैच में छः ओवर डालते हुए दो विकेट ना, ऑन एन एवरेज मतलब बहुत कुछ विकेट टेकिंग नेक नहीं है, बट जिन किन के पास है वो है जबी इब्राहिम, जो आप स्पिन बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। नौ मैच में इनका सोलह ओवर में चौदह विकेट था vienna t10 में, छः मैच में नौ ओवर डालते हुए पाँच विकेट था इनका ऑस्ट्रिया टी टेन में। तो जनता इनको मिस करेंगे बिकॉज फर्स्ट मैच में इन्होंने एक ही ओवर डाला था, तो शायद कोई नहीं लेगा स्मॉल लीग में। बट आप अगर थ्री फोर मेंबर्स खेलते हो तो मैं बोल रहा हूँ, रिकमेंड करूंगा मैं आपको जबी इब्राहिम के साथ जरूर जाना, ठीक है। आई उमर खेल बहुत एवरेज लगा, एक मैच में केवल एक ही ओवर डाला, एक विकेट। एम शिनवारी छः मैच में दस रन एंड आई दीदार जिनका vienna t10 में पाँच विकेट था, नौ ओवर डालते हुए नौ मैच में, चार मैच में पाँच ओवर दो विकेट। तो दीदार ने अपना ओवर कंप्लीट नहीं करा रहा था, नो डाउट फर्स्ट मैच में ये ओवर कंप्लीट कराया, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो एक जो आपके लिए की है होगा ना, देखो जनता वाला पिक तो दीदार के साथ जाएगा, बट मैं अगर बोलूँगा जो स्टैट है वो है जबी इब्राहिम, तो जो स्पिन भी करेंगे एंड स्पेशली अगर देखोगे वीसीसी का जो बॉल बैटिंग है ना, इनके जो ओपोनेंट है, हाँ, तो इन ये वीसीसी इनके बैटिंग अगर देखोगे ये तो टॉप ऑर्डर इनका अच्छा है, अकबर जान है, फिर आ, वो पार्कर है, बट इनके लोअर ऑर्डर में अच्छे नहीं है। तो अगर लोअर ऑर्डर में बॉलिंग मिला जबी इब्राहिम को, जो मोस्ट प्रोबेबली स्पिन करेंगे तो शायद आफ्टर फाइव ओवर आएंगे, तो आई थिंक इस मैच में विकेट निकाल जाए जबी इब्राहिम, तो बहुत बड़ा की डिफरेंशियल पिक होंगे आपके लिए, ठीक है। कैप्टन चॉइसेस मेरी टीम का ए अकबर जान डिफॉल्ट है, सिम्पसन पार्कर सेफ है, ये दोनों स्मॉल लीग का ठीक है, मैं इन दोनों के साथ जाऊंगा मानूंगा, बट मैं जीएल खेलूंगा, मैं पर्सनली ज़्यादा जीएल में खेलता हूँ, तो आर सही गोल मेरी टीम का फर्स्ट चॉइस होगा कैप्टन का जीएल में, ठीक है। इन दोनों को छोड़ के कॉम्बिनेशन देखना, नूर अहमद जाई मेरे कॉम्बिनेशन में बैठेंगे, मेरे कॉम्बिनेशन में बैठेंगे ए अहमद जाई, एंड पर्सनली मैं एक ना ग्यारह वाला कॉम्बिनेशन यूज़ करूंगा जहाँ पे मेरा आर सईगवाल कैप्टन बनेगा और वाइस कैप्टन रहेगा जबी अहमद जई। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ ताकि मैं गाइस आपको आफ्टर टॉस अपडेट दे पाऊँ। फिलहाल मेरी टीम का पार्ट होगा captain Akbar Jan, vice captain Simpson Parker, हमारे पास एक अदरितुल्ला उतमनजाई, ए अहमद जाई है, आर सईगवाल है, एस मोहम्मद है, सादिक मोहम्मद, नूर अहमद जाई है हमारे पास, डी एक्स्टोन, अगर कुथरा खेलता है ना क्या कस्तूरी, जो भी नाम है एल कस्तूरी, तो मैं उनको ले लूँगा। फिलहाल मैंने आई दीदार को लिया हूँ, एस जदरान को मैंने ले लिया एंड ए झा को मैंने लिया। देखो ए झा के जगह अगर वो जो जिनका बारे में मैंने आपको बताया था, मैं नाम भी भूल गया, तो एम हेनरी, एम हेनरी खेलता है तो मैं एम हेनरी को ले लूँगा। एंड यहाँ से ना जबी इब्राहिम को मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ ट्राई करो, अगर रिस्क थोड़ा भी लेना है तो जबी को ट्राई कर लेना इन दोनों की जगह, बिकॉज दोनों ना विकेट टेकर नहीं है कंपेयर टू जबी, तो जबी एक अच्छे चॉइस होंगे, ठीक है। आफ्टर टॉस अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद गाइस, बाय।